नमस्कार दोस्तों, EduTech Rohit में आपका स्वागत है। दोस्तों, सीटेट दिसंबर 22 जो है वो एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं 28 से, यानी कि आज से शुरू हो चुके हैं और ये दो शिफ्ट्स में चलने वाला है। और आज से जो चालू होने वाला है वो 7 फरवरी तक आपके एग्ज़ाम्स चलने वाले हैं। अलग-अलग शिफ्ट्स में, अलग-अलग सिटीज़ के लिए अलग-अलग डेट्स दिए गए हैं और ये डेट जो है वो रिलीज़ कर दिए गए हैं। और ये जो एग्ज़ाम डेट्स है आपके अलग-अलग सिटीज़ के लिए, अलग-अलग सेंटर्स के लिए, वो आपको आपके एडमिट कार्ड पे मेंशन किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मैं schedule and mode of examination पे आ जाऊँगा तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है that the exact date of submission examination will be mentioned on the admit card for of the candidate. तो आपके जो एडमिट कार्ड है वो दो दिन पहले आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि आपका एग्ज़ाम अगर 30 को है तो यहाँ पे आपको 28 को एग्ज़ाम के जो एडमिट कार्ड है वो मिल जाएंगे। अगर आपका एग्ज़ाम जो है 1 तारीख को है तो आपको 30 तारीख को आपका एडमिट कार्ड मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपका एडमिट कार्ड जो है वो आपको डाउनलोड करना हो तो सीटेट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। उसके लिए आपको सीटेट सर्च कर लेना है। सीटेट सर्च करेंगे तो यहाँ पे सीटेट एनआईसी का ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे एडमिट कार्ड जो है वो सेक्शन यहाँ पे आ जाएगा। देख सकते हैं view date and city and pre admit card for CTET. ठीक है, तो यहाँ पे लिंक दो दिए गए नीचे, यहाँ पे आप कहीं से भी डाउनलोड करना चालू कर सकते हो। यहाँ पे जैसे कि 28 वालों के लिए 26 से शुरू हो चुका है, यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे, यहाँ पे ओके कर लेंगे तो यहाँ पे log in through application number and date of birth का ऑप्शन मिलेगा। एप्लीकेशन नंबर डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, यहाँ पे सिक्योरिटी पिन यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद सबमिट करेंगे तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो दो दिन पहले आपका एग्ज़ाम होगा तब अवेलेबल हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना एग्ज़ाम और एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों।